नमस्कार, आपका स्वागत है Stockology में। आज हम बात करने वाले हैं BERGER PAINTS INDIA LTD के क्वार्टरली रिजल्ट्स के बारे में। तो जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन पर क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो अब हम देख लेते हैं रिजल्ट्स को। आपको बता दें ये जो रिजल्ट है वह स्टैंड अलोन और आंकड़े दिए गए हैं करोड़ में। बात कर लेते हैं रिजल्ट के फॉर्मेट की। तो सबसे लास्ट में जो कॉलम दिखाई दे रहा है वो दिसंबर 20 क्वार्टर के रिजल्ट हैं। सेकंड नंबर पर जो कॉलम दिखाई दे रहा है वो सितंबर 21 क्वार्टर के रिजल्ट हैं। और जो आंकड़े आपको सबसे पहले दिखाई दे रहे हैं वो है दिसंबर 21 क्वार्टर के रिजल्ट। तो देखेंगे टोटल इनकम को। दिसंबर 20 क्वार्टर में कंपनी की इनकम थी 1877 करोड़ की। सितंबर 21 क्वार्टर में ये हुई 1951 करोड़ की। और दिसंबर 21 क्वार्टर में कंपनी की टोटल इनकम रही 2270 करोड़ की। तो अगर हम टोटल इनकम की बात करते हैं ईयर ऑन ईयर में दिसंबर 20 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर में, तो यहाँ पर यह हमें बढ़ती हुई नजर आ रही है। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में सितंबर 21 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर में, तो यहाँ भी हमें टोटल इनकम में वृद्धि होते हुए दिखाई दे रही है। बात कर लेते हैं एक्सपेंसेस की। सबसे नीचे दिए गए हैं टोटल एक्सपेंसेस। दिसंबर 20 क्वार्टर में कंपनी के एक्सपेंसेस थे 1536 करोड़ के। सितंबर 21 क्वार्टर में ये हुए एक हज़ार छह सौ तिरानवे करोड़ के। और दिसंबर 21 क्वार्टर में कंपनी के एक्सपेंसेस रहे 1974 करोड़ के। तो अगर हम टोटल एक्सपेंसेस की बात करते हैं ईयर ऑन ईयर में, यानी कि दिसंबर 20 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर में, तो यहाँ पर यह हमें बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में सितंबर 21 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर में, तो यहाँ भी हमें टोटल एक्सपेंसेस में वृद्धि होते हुए दिखाई दे रही है। बात कर लेते हैं कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट की। देखेंगे fifth number point profit before tax को। दिसंबर 20 क्वार्टर में 340 करोड़ के प्रॉफिट बिफोर टैक्स थे। सितंबर 21 क्वार्टर में ये दो सौ अंठावन करोड़ के हुए और दिसंबर 21 क्वार्टर में दो सौ पंचानवे करोड़ के प्रॉफिट बिफोर टैक्स रहे। तो अगर हम प्रॉफिट बिफोर टैक्स की बात करें ईयर ऑन ईयर में दिसंबर 20 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर में, तो यहाँ पर ये हमें घटते हुए नजर आ रहे हैं। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में सितंबर 21 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर में, तो यहाँ हमें प्रॉफिट बिफोर टैक्स में वृद्धि होते हुए दिखाई दे रही है। बात कर लेते हैं कंपनी के नेट प्रॉफिट की। तो सेवेंथ नंबर पॉइंट दिया गया है net profit for the period. दिसंबर 20 क्वार्टर में दो सौ तिरपन करोड़ के नेट प्रॉफिट थे। सितंबर 21 क्वार्टर में ये एक सौ इक्यानवे करोड़ के हुए और दिसंबर 21 क्वार्टर में 220 करोड़ के नेट प्रॉफिट रहे। तो अगर हम नेट प्रॉफिट की बात करें ईयर ऑन ईयर में, यानी कि दिसंबर 20 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर में, तो यहाँ पर यह हमें घटते हुए नजर आ रहे हैं। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में सितंबर 21 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर में, तो यहाँ पर हमें प्रॉफिट में 15% की वृद्धि क्वार्टर ऑन क्वार्टर में होते हुए दिखाई दे रही है। तो अगर ओवरऑल रिजल्ट्स की बात की जाए तो कंपनी के हमें ईयर ऑन ईयर परफॉर्मेंस कमजोर होता हुआ दिखाई दे रहा है, जबकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर परफॉर्मेंस बेहतर होता हुआ दिखाई दे रहा है। कंपनी के ईयर ऑन ईयर प्रॉफिट घटे हैं, जबकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर जो प्रॉफिट है वो बढ़े हैं। तो कंपनी के ईयर ऑन ईयर परफॉर्मेंस कमजोर हुआ है, ईयर ऑन ईयर प्रॉफिट घटे हैं। धन्यवाद।